पिर से मैं अब सबको एक बार नमश्कार करता हूँ, कारकम में मेरे साथ जूड़ रहे भारत सरकार में हमारे खेल मंतरी स्रेमान अनुराग ठाकूर जी, सभी खेलाडी साथियों, सारे कोचीच और विशेश दुरुप से अभीभावक, आपके माता पिता, आप सभी से बात करके मेरा विश्वाद बढ़ गया है, कि इस बार पेरोलंपिक गेंज में भी भारत नया इतियाद बनाने जा रहा है, मैं अपने सभी खेलाडियों को और सभी कोचेश को आपकी सफलता के लिए देश की जीत के लिए धेरों सुपकावनाएं देता हूं, साथियों आपका आत्मबल कुछ हासिल करके दिखाने की आपकी इच्छा शक्ती मैं देख रहा हूं असीम है, आप सभी के परिश्व का ही परणाम है कि आज परलंपिक में सबसे बड़ी संध्या में भारत के एटलेट जा रहे हैं, आप लोग बता रहते हैं कि कोरोना महामरी ने भी आपकी मुश्किलों को जुरूर बढ़ाया, लेकिन आपने कभी भी इस करम को तुटने नहीं दिया, आपने उसको भी ओवरकम करने के लिए, जो भी आवश्यक था उसको भी कर लिया, आपने अपना मनोबल कम नहीं होने दिया, अपनी प्रैक्टिस को रुखने नहीं दिया, और यही तो सच्ची स्पॉर्ट्समेंट पिरिट है, हर हालत में वो यही अमें सिखाती हैं, यस, भी विल डू इट, भी केंड डू इट, और आप अपने सपने करके दिखाया भी है, सब अजे करके दिखाया है, साथ क्यों, आप इस मुकाम तक पहुँचे हैं, क्योंकि आप असली चेंपियन है, जिन्दगी के खेल में आपने संकटों को हराया है, जिन्दगी के खेल में अब जूद चुके हैं, चेंपियन है, एक खिलाडी के रूप में, आपके लिए आपकी जीत, आपका मेडल बहुत महत्वपून है, लेकिन मैं बार बार कहता हूँ, कि नई सोच का भारत, आज अपने खिलाडियों पर मेडल का दबाव नहीं बनाता है, आपको बस अपना स्ट प्रतिशत देना है, पूरी लगन के साथ, कोई भी मानसिक बोच के बिना, सामने कितना मजबूत खिलाडी है इसकी चिंता के बिना, बस हमेशा याद रखिये, और इसी विश्वास के साथ मैदान पर अपनी मैनत करनी है, मैं जब नया नया प्रधानमंत्री बना, तो दुनिया के लोगों से मिलता था, और वो तो उंचाई में भी हम से ज्यादा होते हैं, उन देशों का रुत्वा भी बड़ा होता है, मेरा विया ग्राउंड आपके जैसा ही था, और देश में भी लोग सग्का करते थे, कि ये मोदी जी को दुनिया का तो कुछ पता नहीं है, प्रधानमंत्री बन गए क्या करें रहे हैं, लेकिन मैं जब दुनिया के लीडरों से हाथ मिलाता था, तो मैं कभी ये नहीं सोथता था, कि नरेदर मोदी हाथ मिला रहा है, मैं यही सोता था कि सो करोड से बड़ी आबादी वाला देश हाथ मिला रहा है, मेरे पीछे सो करोड से जादा देशवासी खड़े हैं, यह बाव रहता था, और उसके एकार मुझे कभी भी मेरे confidence को समझ्चा नहीं आती थी, मैं देख रहा हूं, आपके अंदर तो जिंदगी को जीतने का confidence भी है, और गेम जीतना तो आपके लिए बायाद का खेल होता है, मेडल तो मेहनत से अपने आप आने ही वाले हैं, आपने देखा ही है, आलिमपिक्स में हमारे कुछ खिलाडी जीते, तो कुछ चुके भी, लेकिन देश सब के साथ मजबुती से खड़ा था, साथियों, एक खिलाडी के तोर पर आप ये बख्खु भी जानते हैं कि मैदान में जितनी physical strength की जरुद होती हैं, उतनी ही mental strength भी माइने रखती हैं, आप लोग तो विशेश रुप से ऐसी परिस्तितियों से निकल करके आगे बढ़े हैं, जहां mental strength से ही इतना कुछ मुमकिन हुआ है, इसलिए आज देश अपने खिलाडियों के लिए इन सभी बातों का ध्यान रख रहा है, खिलाडियों के लिए sport, psychology, उस पर workshop और seminars इसकी व्यवस्ता लगातार करते रहे हैं, हमारे ज़्यादातर खिलाडी, छोटे शहरों, कश्मों और गावों से आते हैं, इसलिए exposure की कमी भी उनके लिए एक बड़ी चुनोती होती है, नई जगर, नए लोग, अंतराश्टिय परिशितियां, कई बाँ ये चुनोतियां ही हमारा मनोबल कम कर देती हैं, इसलिए ये ताय किया गया, कि इस दिशा में भी हमारे खिलाडियों को ट्रेनिंग मिलनी चा करता हूं कि टोक्यो परालिम्पिक को ध्यान में रखते हुए, जो तीन सेसंस आपने जोइन किये, इनसे आपको काफी मदद मिली होगी, साथियों हमारे छोटे छोटे गावों में, दूर सुदूर क्षेत्रों में, कितनी अध्वित प्रतिवां भरी पड़ी है, कितना आत्मविश्वास है, आज मैं आप सब को देख करके कह सकता हूँ कि ये मेरे सामने प्रत्यक्ष प्रमाण है, कई बार आपको भी लगता होगा कि आपको जो संसाधन सुविधा मिली, ये न मिली होती, तो आपके सपनों का क्या होता है, यही चिंता हमें देश के दूसरे लाखो युवाओं के बारे में भी कर रही है, ऐसे कितने ही युवा हैं, जिनके भीतर कितने ही मेडल लाने की योगता है, आदेश उन तक खुद पहुंचने की कोशिश कर रहा है, ग्रामिन छेत्रों में विशे ध्यान दिया जा रहा है, आदेश के दाईसो से जादा जिलों में 307 खेलो इंडिया सेंटर्स बनाए गए हैं, ताकि स्थानिय स्थर पर ही प्रतिभावों की पहचान हो, उन्हें मोका मिले, आने वाले दिनों में इन सेंटर्स की संख्या बढ़ा कर एक हजार तक की जाएगी, इसी तरह हमारे खिलाडियों के सामने एक और चुनोती संसाधनों की भी होती थी, आप खेलने जाते थे तो अच्छे ग्राउन, अच्छे उपकरान नहीं होते थे, इसका भी असर खिलाडी के मनोबल पर पड़ता था, वो खुद को दूसरे देशों के खिलाडियों से कम तर समझने लग जाता था, लेकिन आज देश पे स्पोर्ट से जुड़े इंफा सक्तिर का भी विस्तार किया जा रहा है, देश ने खुले मन से अपने हर एक खिलाडी की पूरी मदद कर रहा है, टारगेट उलम्पीक, पोडियम स्कीम, इसके जरिये भी देश ने खिलाडियों को जरूरी व्यवस्ताएं दी, लक्षन दिर्धारित किये, उसका परणाम आज हमारे सामने है, साथियों, खेलों में अगर देश को और सिर्थ तक पहुँचना है, तो हमें उस पुराने डर को मन से निकालना होगा, जो पुरानी पीडी के मन में बैठ गया था, किसी बच्चे का अगर खेल में ज़्यादा मन लगता, तो घर वालों को चिंता हो जाती थी, कि आगे क्या करेगा, क्योंकि एक-दो खेलों के छोड़कर, खेल हमारे लिए सफलता या केरियर का पैमाना ही नहीं रह गए, इस मन सिकता को, असुरक्षा की भावना को तोरना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, साथियों, भारत में स्पोर्ट्स कल्चर को विख्षित करने के लिए हमें अपने तोर तरीकों को लगातार सुधारते रहना होगा, आज अंतराश्टिय खेलों के साथ साथ पारंपारिक भारतिय खेलों को भी नई पहचान दी जा रही है, युवाओं को अउसर देने के लिए, प्रफेशनल एन्वार्मेंट देने के लिए मनिपूर के इंफाल में देश की पहली स्पोर्ट युनिवर्सिटी भी खोली गई है, नई राष्टिय शिक्षा निती में भी पढ़ाई के साथ साथ खेलों को बराबर प्राक्षिक्ता दी गई है, आदेश खुद आगे आकर खेलो इंडिया अभ्यान चला रहा है, साथियों, आप किसी भी स्पोर्ट से जुड़े हो, एक भारत, स्रेश्ट भारत की भावना को भी मजबूत करते हैं, आप किस राज्य से हैं, किस खेत्र हैं, कौन सी भाशा बोलते हैं, इन सब से उपर आप आज टीम इंडिया है, इस पिरीट हमारे समाज के हर खेत्र में होनी चाहिए, हर स्तर पर दिखनी चाहिए, सामाजिक बराबरी के इस अभ्यान में, आत्म निर्भर भारत में, मेरे दिव्यांग भाई बहन, देश के लिए बहुत महत्वपुन भागिदार हैं, आपने साबित किया हैं, कि शारीरिक कठिनाई से जीवन रुक नहीं जाना चाहिए, इसलिए आप सभी के लिए, देश वास्यों के लिए, खास करके नई पीड़ी के लिए, आप सब बहुत बड़ी प्रेणा भी हैं, साथियों, पहले दिव्यांग जनों के लिए सुविधा देने को लेक वेलफेर समझा जाता था, लेकिन आज देश इसे अपना दाइत्व मान कर काम कर रहा है, इसलिए देश की संसत ने the Rights for Persons with Disabilities Act जैसा कानून बनाया, दिम्व्यांग जनों के अधिकारों को कानूनी सुरक्षा दी, सुगम्य भारत अभ्यान इसका एक और बड़ा उदान है, आज सेंक्डो सरकारी बिल्डिंग, सेंक्डो रेल इस्टेशन, हजारों ट्रेन कोच, दरजनों डॉमेस्टिक एरपोर्ट्स के इंफरसेक्टर को दिम्यांग जनों के लिए सुगम्य बनाया जा चुका है, इंडियन साइन लेंग्वेज की स्टेंडर्ड डिक्सिनरी बनाने का काम भी तेजी से चल रहा है, NCRT की किताबों को भी साइन लेंग्वेज में ट्रांस्टेट किया जा रहा है, इस तरह के प्रयासों से कितने ही लोगों का जीवन बदल रहा है, कितनी ही प्रतिभाओं को देश के लिए कुछ करने का भरोसा मिल रहा है, साथ क्यों देश जब प्रयास करता है तर उसके सुनरे प्रणाम भी हमें तेजी से मिलते हैं, तो हमें और बड़ा सोचने की और नए की प्रयाना भी उसी में से मिलती है, हमारी एक सभलता हमारे कई और नए लक्षों के लिए हमारा रास्ता साप कर देती है, इसलिए जब आप तिरंगा लेकर टोक्यों में अपना सर्वस्रेश प्रदर्शन करेंगे, तो केवल मेडल ही नहीं जितेंगे, बल्कि भारत के संकल्पों को भी आप कई दूर तक ले जाने वाले हैं, उसको एक नई उर्जा देने वाले हैं, उसको आगे बढ़ाने वाले हैं. मुझे पुरा विश्वास है कि आपके ये होंसले, आपका ये जोश टोक्यों में नए किर्थिमान गड़ेगा. इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर धेरों सुब कामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद.